इजबुल्ला और इस्राइल का वार्ट पलट वार्ट खतरनाक रूप लेता जा रहा है दोनों पक शेक दूसरे पर हावी होने के लिए जोरदार हमला दोन रहे है इस्राइली सेना लेबनान पर हमलो के साथ साथ जमीन से भी धावा बोल चुकी है इस्राइली हमलो का माकूल जवाब देकर युद की आग को लगातार बढ़ा रहे है एसी आशंका जताई जाने लगी है कि इस्राइल का लेबनान में जमीनी ओपरेशन का फैसला गलत साबित होता नजरा रहा है हिजबुला ने अपने हमलों को धार देकर इस्राइली शेहरों तक को धहलाना जारी रखा है इस सिल्सले में हिजबुला के कामिकेज ड्रोन के स्क्वाइटरन से राजधाने तेलवीव के बाहरी इलागों पर हमला किया समून ने बताया कि लड़ाकों ने इस्राइल को सबक सिखाने के मकसद से जोर्दार हमला किया इस्राइली सेना ने किजगुला के ताजा ड्रोन हमले को नाकाम्याब बताया सेना ने कहा कि सीमा पार करते ही दो ड्रोनों पर नजर रखी गई और लड़ाकों भी मानों ने उनमें से एक को मार गिराया मगर हिजगोला ने दावा किया कि ड्रोन हमले से इसराइल को काफी नुकसान पहुंचता है सोशल मीडिया पर शेर किये गए फुटेज में इसराइली शहर की इमारतों के उपर एक ड्रोन को उड़ते हुए देखा गया हलाकि अब तक इसकी सटीक पुष्टी नहीं हो पाई है प्रेस टीवी की रिपोर्ट के मुताबएक हाइफा शहर के पश्चिम में केरियत अलेजर में इसराइली एर बेस, इन मारगालियट मिलिटरी बेस, केरन नफ्ताली में संचार बेस और बोलन हाइट्स में होउमा बेस को रॉकेट, बैराज, ड्रोन, स्कॉाइडरन और लडाकों ने एक काइड़ेट मिसाइल से हमला किया, इससे बड़ी संख्या में इसराइली बालो को नुकसान पहुचने का दावा किया गया है। इस बीच इसराइली सेना ने कथित तौर पर उत्तर मध्य सीमा पर जारीत, सुमेरा, स्टूला, नेटोवा और एवन मेनाचेम की बस्तियों को मिलिटरी साइड घोशित किया। इन इलाकों में आम लोगों के भी घुसने पर रोक लगा दी गई है। जवर्दस्ट एक्शन मोड में है। भीते दिनों इसराइल पर दरजनों रॉकेट दावे जाने की बात सामने आए। जिसमें हाइफा, सफद और कई उत्तरी इसराइली शहरों में अलर्ट सहरन बजा। इस दोरान हिजबुल्ला ने कहा कि समू के प्रात्मिक्ता दुश्मन को हराना और उन्हें हमला रोकने के लिए मजबूर करना है। मगर वो हमले को रोकने के लिए किसी भी कोशिश के लिए तयार है। तेलवीव तो केवल शुरुवात है। इसरायल ने अभी तक बहुत कम देखा है। प्रात्मिक्ता र किसी भार्व तक रसें हमची शुरुAf को